हेलो फ्रेंड्स वेलकम बाक टू माई चानल सु फ्रेंड्स आज मैं आपको माई क्रीम थ्रेड्स एक बहुत ही प्यारा सा माई क्रीम का कीचेन का विडियो शेयर करने वाला हूं सु फ्रेंड्स आपको माई क्रीम का कीचेन बनाने के लिए यहां पर चाहिए माई क्रीम आपको इभी कलर यहां पर माई क्रीम का ले सकते हों मैंने यहां पर लमन यलो कलर की माई क्रीम कॉर्ट्स यहां पर यूज किया है कीचेन रिंग चाहिए आपको एक या आपको किसी भ लाइटर एंसीजर तो इतना ही मेटीरियल आपको कीचेन बनाने के लिए चाहिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कॉमेंट करना मत भूलिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस कीचेन को बनाना सबसे पहले मैं यहां पर कीचेन रिंग को सेफटी पिन के साथ सेक्योर कर लिया है अब मैंने यहां पर लिया है लमन येलो कलर का माई क्रेम कॉड यहां पर मैंने इसका सेंटर जो है वो निकाला है अब हम यहां पर कॉड को सेंटर के नीचे से लेते हुए और रिं इस तरफ वाली कॉर्ड से नॉट लगाएंगे और एक बार हम यह वाली कॉर्ड से जो है इस तरीके से नॉट यहाँ पे लगाएंगे एक बार लेफ्ट वाली कॉर्ड से और एक बार राइट वाली कॉर्ड से आपको नॉट यहाँ पे लगानी है इस तरीके से हम यहाँ पे 5 5-10 टाइम्स नॉट्स लगाएंगे जितनी आपको इसकी हाइट चाहिए आप उतना यहाँ पे नॉट्स लगा सकते हैं तो यहाँ पे हमारी नॉट्स जो है वो लग चुकी है मैंने यहाँ पी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 टाइम्स यहाँ पे नॉट्स लगाई हुई है अब हम इसको दो सेक्शन में डिवाइड करेंगे दोनों कॉड्स को अलग अलग कर देंगे और अब हम यहाँ पे कॉड्स को अटाच करेंगे तो मैंने यहाँ पे फिर से यलो कलर का कॉड्स लिया है और यहाँ पे जो है इस तरीके से कौड को हम अटाच करेंगे और अब हम जो है एक बार इस तरी तरफ से कौड को निकालेंगे इस तरीके से और एक बार हम जो है कौड को ये दूसरी तरफ से निकाल लेंगे इस तरीके से और ऐसा ही हम दूसरी कौड के साथ करेंगे को इस तरफ वाली कॉर्ट से निकालना है और एक बार जो है इस तरफ वाली कॉर्ट से हम निकाल लेंगे इस तरीके से तो यहां पर हमारी कॉर्ट जो है वो अटैच हो देंगे अब हम यहां पर क्या करेंगे जो हमारी फर्स्ट वाली कॉर्ड है उस कॉर्ड को हम यहां पर प को फसाएंगे इस तरीके से और कॉड को यहां पर पाइप इन कर लेंगे इस तरीके से अज़ इस हम दूसरी तरफ करेंगे पहली वाली कॉड ले करके कॉड को पाइप इन करेंगे इस तरीके से और जब हम यहां पर यह वाली जो कॉड रहेगी इसके अंदर एक बीज को फसाएंगे इस तरीके से और फिर हम कॉड को पाइप इन करेंगे कुछ इस तरीके से तो यहां पर आप देख सकते हो इस तरीके से पाइप इन हमने कर लिया है अब हम यहाँ पे यह जो कॉड है इसको हम पाइप इन करेंगे और दूसरी वाली कॉड में हम जो है एक बीट्स को फसा लेंगे और फिर हम कॉड को जो है यहाँ पे पाइप इन करेंगे As it is हम दूसरी तरफ करेंगे कॉड को सबसे पहले पाइप इन कर लेंगे फिर उसके अंदर हम एक बीज को फसाएंगे और फिर हम यहाँ पे कॉड को जो है इसके साथ पाइप इन कर लेंगे अब हम इस तरफ वाली कॉड ले लेंगे और यहाँ पे कॉड को जो है पाइप इन करेंगे और दूसरे वाली कॉर्ड में एक बीज को फसाएंगे और फिर से हम यहाँ पे कॉर्ड को इसके साथ पाइपिन कर लेंगे As it is हम इस तरफ में करेंगे सबसे पहले कॉर्ड को पाइपिन करना है और उसके उपर वाली कॉर्ड में हम बीज फसा लेंगे इस तरीके से और यहाँ पे हम इस कॉर्ड को भी पाइपिन कर लेंगे कुछ इस तरीके से तो यहाँ पे हम फ्री टाइमस इसको पाइपिन कर लेंगे As it is अब हम इसको पीछे की तरफ यहाँ पे जो है बस आपको यहाँ पर as it is जो है not हम लगाते हैं वो nots यहाँ पर लगानी है एक कॉड के साथ हमने यहाँ पर not लगा लिया है और अब हम यहाँ पर जो है एक not लगाएंगे इस तरीकी से कॉड को आपको लेना है और यह जो कॉड है इन कॉड के अंदर से आपको कॉड को निका लेना है इस तरीके से और यहां पर हम कॉड्स को आगे की तरफ में खीच लेंगे जिसे हमारी जो नौट रहेगी वो आगे की तरफ में लगेगी और फिर आपको जोब नौट लग जाएगी तhui आपको सारी की सारी कॉड्स को खींच लेना है इस तरीके से जिसे यहाँ पर कोई डापना रहे इस तरीके से अब हम यहाँ पर जो है सिंगल कॉड में बीज को डाल लेंगे इस तरीके से बीच को डालना है और जिकना आपको इसका height चाहिए उसके बाद आप यहाँ पर एक note लगा दीजी इस तरीके से और यहाँ पर code को cut कर लिजी इस तरीके से lighter के help से code को जो है इस तरीके से जो है यहाँ पर stick कर देना है अब हम यह वाली कॉर्ट के साथ ऐसा करेंगे सबसे पहले कॉर्ड में आपको जो है बीज फसाना है इसके बाद आपको यहाँ पर नॉट लगा देना है इस तरीके से जैसे कि आप यहाँ पर दिख पा रहे हैं को और अगयर Bis benefici के साथ करेंगे सबी के साथ यहाँ पर बीज डाल दिया है अब को जो आपए मने कॉर्ट कीए है और यहाँ पर लाइटर ले लिया है कॉर्ट को नीचे से आपको ऐसे मेल्ड करना है जसे कि जो कि हमने यहाँ पर cut किया हुआ है ये वाला इसका extra portion जो रहेगा वो इनके साथ यहाँ पर असानी से चिपप जाएगा और इसमें से जो beats है वो नहीं निकलेगा तो यहाँ से हम सारी cords के साथ करेंगे इस तरीके से और यहाँ पर इसको जो है हम कीच लेंगे तो यहाँ पर हमारा एक बहुत ही beautiful सा कीचेन का डिजाइन बनकर complete हो गया है अगर friends आपको यह डिजाइन पसंद आए तो मेरी इस वीडियो को like करना, share करना, comment करना और मेरे चैनल को subscribe जरूर करना और आपको ऐसे ही beautiful से वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएंगे तो आप वहाँ पर जा करके देख सकते हूँ Thank you so much for watching this video ऐसे ही वीडियो के साथ मैं अगली वीडियो में मिलूँगा तब तक के लिए Bye Bye